दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, Realme अपने स्मार्टफोन्स के लिए मई महीने के सिक्योरिटी पैच के साथ साथ बग फिक्स की अपडेट दे रही है और ऐसे में चार बड़े स्मार्टफोन में एक बार फिर से अपडेट दी गई है। और आज के इस वीडियो में हम इन्हीं फ़ोन्स के बारे में जानने वाले हैं कि क्या कुछ अपडेट मिला है, क्या बग फिक्स है, क्या सिक्योरिटी पैच है, ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं। सबसे पहले जान लेते हैं कि वो डिवाइसेस कौन कौन से हैं। सबसे पहले यहाँ पर Realme X2, Realme 8, Realme X7 और realme X7 Pro, ये है वो चार डिवाइसेस जिसमें मई के अपडेट दिए गए हैं। तो एक एक करके जानेंगे इन चारों ही फ़ोन्स के अपडेट के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे Realme X2 की। तो Realme X2 में जो अपडेट देखने को मिले हैं वो यहाँ पर C eighteen मिलेगा आपको देखने के लिए और ये मई के सिक्योरिटी पैच के साथ रिलीज़ की गई है। जबकि यहाँ पे चेंज लॉग की और बात करें यहाँ पे तो सिस्टम में परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, बाकी कोई चीज़ यहाँ पर दी नहीं गई है। तो ये वाला अपडेट करने के बाद हो सकता है आपके फ़ोन में 4G प्लस को अनलॉक किया गया हो, जैसा कि यहाँ पर मेंशन तो नहीं किया गया है। हालांकि किसी भी फ़ोन के अपडेट में ऐसा मेंशन नहीं किया गया था, लेकिन Realme इन दिनों सारे फ़ोन्स में 4G प्लस की जो कैरियर एग्रीगेशन है उसे अनलॉक कर रही है। तो हो सकता है इस अपडेट के बाद आपको कैरियर एग्रीगेशन की फीचर देखने को मिले। हालांकि वो सर्विस प्रोवाइडर पर भी डिपेंड करता है, अगर फ़ोन सपोर्टेड है लेकिन आपके एरिया में सर्विस प्रोवाइडर 4G प्लस की सर्विस नहीं दे रही है तो वो वहाँ पर शो नहीं होगी। तो बस मई के सिक्योरिटी पैच के साथ सिस्टम के परफॉर्मेंस को यहाँ पर फिक्स किया गया है। बढ़ते हैं realme 8 की तरफ। तो realme 8 की जहाँ तक बात है तो realme 8 में A13 update version देखने को मिलेगी मई के सिक्योरिटी पैच के साथ, लेकिन यहाँ पर कुछ बड़े चेंजेस किए गए हैं। सबसे पहली बात कि यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है। कुछ सिनेरियोज में कहीं कहीं पे आपको लैग दिखता था तो इसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। और camera की जहाँ तक बात है तो फ्रंट कैमरे की इमेज क्वालिटी को यहाँ पर इम्प्रूव किया गया है और साथ ही साथ जो मेन camera होता है उसमें फूड सीन में कभी-कभी जो है ग्लिच आ रही थी तो इसके इमेज इफेक्ट को यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ किया गया है। रियर camera के नॉर्मल मोड में camera क्लैरिटी को भी इम्प्रूव किया है और चौंसठ एम पी का अगर आप शॉट लेते हैं तो उसमें नॉइज़ को थोड़ा सा इम्प्रूव किया गया है, यानी कि अब जो है आपको कम नॉइज़ देखने को मिलेगी। वीडियो रिकॉर्डिंग के क्लैरिटी को इम्प्रूव किया है Realme ने और यहाँ पर रियर फ्लैश लाइट में इमेज क्लैरिटी को भी इम्प्रूव किया गया। अगर आप फ्लैश लाइट के जरिए फ़ोटो ले रहे हैं तो वो भी अब पहले से बेहतरीन होने वाली है। तो ओवरऑल camera में एक बहुत बड़ा चेंजेस किया गया है यहाँ पर realme 8 में। अब देखना यह है कि ये वाला अपडेट करने के बाद अब आपके फ़ोन का camera कैसा होता है, ज़रूर बताएंगे कमेंट सेक्शन में। और डिस्प्ले की जहाँ तक बात है तो डिस्प्ले, डिस्प्ले में स्क्रीन ऑफ इशू कभी-कभी आ रही थी तो इसको भी यहाँ पर फिक्स किया है Realme। तो एक बड़ी यहाँ पे अपडेट कह सकते हैं realme 8 यूजर्स के लिए। तो A13 update version आपको मिला या फिर नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर मिल चुका है तो कैसा है गेमिंग एक्सपीरियंस और camera पहले से बेहतर है या फिर नहीं, ज़रूर बताएंगे कमेंट सेक्शन में। बढ़ते हैं अगले फ़ोन की तरफ, realme X7। तो realme X7 में जो अपडेट आपको देखने को मिलेंगे वो A18 है, जो कि मई के सिक्योरिटी पैच के साथ रिलीज़ की गई है। यहाँ पर सिस्टम के परफॉर्मेंस और डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है और रियर camera को यहाँ पर फिक्स करने की कोशिश की गई है।
यहाँ पे जो है एआई टेक्स्ट रिकॉग्निशन अगर आप लेते हैं, एआई कैमरा और टेक्स्ट रिकॉग्नाइज करते हैं तो वहाँ पर डिस्प्ले इनकम्प्लीट डिस्प्ले इशू आती थी, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। अब यहाँ पे बात करते हैं थीम की, तो कभी-कभी जो है अगर आप डिफ़ॉल्ट थीम अप्लाई करके रखते हैं और अपना फाइल मैनेजर के जरिए कोई अपना फोल्डर ओपन करते हैं तो उस फोल्डर का टेक्स्ट जो था वो थोड़ा ब्लर आ रहा था, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया Realme ने। और अगर हम X7 Pro की बात करें तो realme X7 Pro में A15 update version अप्रैल के सिक्योरिटी पैच के साथ रिलीज़ की गई है, जिसमें सिस्टम के परफॉर्मेंस को तो इम्प्रूव किया ही गया है, साथ ही साथ बैटरी को यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ किया गया है, यानी कि बैकअप पहले से अच्छा आपको देखने को मिलेगी। और कैमरा के इशू को भी थोड़ा बहुत यहाँ पर, जैसे कैमरा में कुछ इफेक्ट वगैरह आपको अगर यूज़ करते थे तो उस समय कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, तो उस इशू को यहाँ पर फिक्स किया है Realme ने। बाकी सारे फ़ोन्स में फोर जी प्लस एग्री यहाँ पे कैरियर एग्रीगेशन अनलॉक ज़रूर किया गया होगा। आप अपडेट करने के बाद आप ज़रूर बताएंगे अगर आपके एरिया में अवेलेबल है तो। तो ओवरऑल ये थे Realme X2, Realme 8, Realme X7 और Realme X7 Pro को मिलने वाले मई के अपडेट की जानकारी, जिसमें ज़्यादातर बग्स फिक्स किए गए हैं। तो आपको ये अपडेट बिल्कुल ही करना चाहिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आज की वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank.